यालो यूट्यूब राकी शुमंकर फ्रम दिस साइट तो आप इसे बहुत ज्यादा लोग एकदम परिशान होगे होंगे बैक जो कभर होता है उसको यूज करकर के यह की थोड़ा मोटा बना देता है आपका स्मार्टफोन को आप बहुत ज्यादा पेशा पे करते हो आपको तो पहले से भी पता होगा फिर भी आप सुछते होंगे इसको लगाने से कुछ फाइदा है या नहीं है और मैंने इसको experience कर चुका हाँ बहुत सारे दिनों से मैं इसको use कर रहा हूँ तो मेरे पास एक kind of मैं इसको review कर सेता हूँ कि कैसा है यह product आपने तो screen के उपर जो YouTube के उपर touch किया होगा जो वीडियो को तो आपको तो पता होगा यह चीज क्या है हाँ जी इस वीडियो में हम बताएंगे कि केसे आपको एक screen जो होता है अपके phone में लगाना चाहिए और उसी के साथ साथ बताएंगे कि क्या pros है और क्या कौन से यानि कि क्या अच्छा ब वेस्ट नहीं करते हैं so with that being said let's have some take bites तो गर बात करते हैं क्या है pros pros number one तो इसका जो size बहुत ही perfect है आप अगर एक back cover लगाते हो तो बहुत ही मोटा हो जाता है आप चाहिए दुनिया में कहीं पर भी घुम जाओ जितना भी पतला back cover ढो फिर भी phone को मोटा बना देता है और पतला होता तो scratch आ जाता है उतना भी पतला नहीं है एकदम perfect size का है और बहुत ही मोटा नहीं है कि आप पकड़ोगे तो बहुत ही बूरा लगेगा एकदम perfect size का आता है जो next अच्छा बात है यह texture बहुत ही अच्छा होता है आप अगर चूज करते हैं जैसे कि मैंने चूज कि लगता है और रॉबर टाइब का आता है बहुत सारे विडियो को पूरा देखने हम बता देंगे कि कहां से आप purchase कर जकते हो बेस्ट बाइलिंग और उसी के साथ साथ एक surprise भी मिल जाएगा तो नेक्स जो बात आता है कि हमार जो फोन होता है हम उस पर चड़ाते है बैक अप और उससे एकदम में एक problem ये होता है कि आपका जो फोन हीट होता है आप gaming करते हो जादा time video recording करते हो फोन बहुत ही हीट होता है और हो जो हीट होता है वो अबज़र होके रहता है फोन के body के साथ में क्योंकि आप चड़ा देते हो back cover इसमें ऐसा नहीं है क्योंकि ये जो screen होत अच्छा लगा रैक का अड़नाम है आप इस वीडियो को देखने बाद link आपको discussion box मिल जाए का कोई भी paid promotion नहीं है हमें अच्छा लगा इसलिए हम बता रहे हैं हाँ एक kind of collaboration है बट paid promotion नहीं है तो वहां से जाके आप purchase कर सक्थ हो आपके जो भी smartphone है और एक चीज़ बहुत आ design और उसके बाद में आपको बस input करना रहता है क्या है क्या है आपका smartphone का नेम और model नेम आप input करते हो तो आपको मेल जाता है और उसी के सासाथ आप लाके उसको purchase करके यूज कर सकते हो के से use करना है इस वीडियो में बता देंगे बहुत ही easy है बहुत ही easy to use है वैसे ही अगर आप अपने phone के उपर एक jcb चड़ाते हो तो मेरे हिसाफ से आपको नए phone purchase करना पड़ेगा तो जादा टाइम वेच नहीं करते हैं देख लेते हैं कैसे use करना पड़ता है इस product को तो यह है packaging जो हमें box मिलता है wrap cut के तरफ से आफ फिलाल यहां पर अगर आप scan करते हो अपने चोटा सा card आप चाहो तो उनके website में विजिट कर सकतो नंबर पर कर सकतो और यह में product में स्कीन जिसको हम चड़ाएंगे अपने phone के उपर तो यह है हमारा phone one plus two और यह इसका back side बहुत ही खराब हो गया था और हम जा रहेते हैं इसके उपर कुछ यूज़ करने के लिए यह है इसका manual आप चाहो तो इसको watch करके इस वीडियो को फर्ट सकते हो या फिर हम बता देते हैं के से यूज़ करना है बहुत ही simple process है तो पहले आपको wipes लेना है यह पहले लिखा है cleaning wipes number one जो की फिलाल red color का है तो इसको निकालता है छोटा सा paper type का product है और उसको use करना है मतलब घसना है फोन के ऊपर लगाना है आफके फोन में back side में और उसी side में जहां पे आपको लगाना है front side में बिलकुल नहीं लगाना है back side में जहां के ऊपर जिसके ऊपर आपको चाहिप बस ऐसे ही जेसे ही आप वीडियो में देख रहे हैं यहम इसके बाद घल झो स्ट करना है आपके फोन के ऊपर उसको थोड़ा घशना है थोड़े दर इसको यूज करने के बाद उसके बाद आप स्कीन लगा सकते हो इस वीडियो में पूरा दिखाएंगे कैसे स्कीन यूज करना है फिलाल हम कोसिस करें जो मेन पार्ट है उसको निकालने के लिए बहुत सिंपल है आपको किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है आप खूद अपने हाथों से घर बेट के कर सकते हो तो बस इसे निकालना है और दीख के बहुत ही मतलब जो स्पेस है क्यामरा के लिए उसी के हिसाब से मेजर करके आप लगा सकते हो और हां एक बहुत ही अच्छा बा लगा लो बहुत ही प्रोसेस मुझे लगा और इसका ग्लू जो है बहुत ही अच्छा है बहुत ही अच्छे तरीके से फीड हो जाता है तो यह था में जो स्कीन जिसको की हम अलेडी लगा जो करनरिंग एरिया होता है अच्छे टाइप से फ्रेस करता हो और उसके बाद जित थोड़ा देखके लगाना पड़ता है क्योंकि अगर होल बांद हो जाएके तो माइक्रोफॉन का ओडियो अच्छे से नहीं जाएका यह हो गया मेरा काम कंप्रेट यह उडेन टेक्सर हम अडर किये थे यह विलकूल टेक्सर भी मिलता है उडेन का और उसी के साथ साथ बहुत यह बहुत ही अच्छे तरीके से आप इसको यूज कर सकते हो तो अगर वीडियो अच्छे लगाए लाइक तो जरूर करना और जो सर्प्राइज है यह यह है तो यहां पर डेस्क्रिप्शन बॉक्स मेल जाएगा वहां पर क्लिक करो और जाओ रैक्काट जो एफसाइट है उसको यूज करना चाहते हो चूज करो और पर्शिज कर डेस्के करो चूजOME करो यह और पर्सेज करें करता लिया थो मैंने कंट करड़ कि मुझे टैक कर सकते हैं मुझे अच्छा लगेगा कि आपने वहां से प्रचीज किया और हमारे कूपन को डियूज करके आपको 50 रुपीज का डिस्काउंट मिल गया तो इस वीडियो में इतना है सांक्क यू अड़ा विल कैच यू वे नेक्ष वां